इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा MIUI 10 के और एक नए ग्लूविल बीटा रॉम अपडेट 8.12.27 के बारे में मैं इस वीडियो मैं आपको फूल रिविव के साथ बताऊएंगा इसमें आपको क्या क्या नại-features मल जाते हैं कौन से कौन से नए चीज एड हुआ है और उसमें क्या ने प्रॉबलेम था जिसे पूरे फिक्स कर दिया गया है तो कौन से प्रॉब्लेम और कैसा है फिक्स जानने के लिए इस विडियो को लास तक जरूर देखना है So without any more wasting time, let's get started So guys, अगर अगर अब जाओगे इसका what's new पे तो यहाँ पर आपको कुछ चीजे लिखे हुए मिलेंगी जैसे यहाँ पर एक नए चीज एड हुआ है, यहाँ पर देख सकते है share chat icon added in whatsapp daily whatsapp card तो अगर आप इस्तेमाल करते है calendar को, तो यहाँ पर अगर आप इस्तेमाल करेंगे calendar को तो simply है calendar को open करेंगे, तो यहाँ पर थोड़ा सा scroll करके पूरे नीचे में आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मल जाएगा daily whatsapp status, तो अगर आप अपने सुभा उट के good morning status आप अपने whatsapp पे upload करते हैं, तो आपके लिए काफी असान से हो जाएगी, यहाँ पर से आप यहाँ पर से कोई भी whatsapp status को वन क्लिक में आप अपने whatsapp पे add कर सकते हो, जो की काफी अचा feature से share chat की तरफ से और यहाँ पर जो दूसरे चीज है, यहाँ पर optimize की गई है, target SDK change to 24, version 26 तो अगर आप इस्तिमाल करते थे Redmi Note 6 Pro या Redmi Note 5 Pro, तो चालता था पहले SDK 24 पे, तो उसे change करके code name को 26 कर दिया है, जो काफी अचा एक update है Android के लिए, Swiss Update Cup को कर लेना चाहिए, और यहाँ पर दूसरे या तीसरे जो optimization मिल जाता है, ओ है यहाँ पर shown customization calendar button, even without internet, तो अगर आप अपने calendar में जाते हैं, और यहाँ पर customize button पे, आपको यहाँ पर जो plus का button है, जो customize button है, वो पहले work नहीं करता था, तो आभी आपका work करेगा, बिना internet के भ है, वो बहुत ही अच्छा lag करता था, तुसे fix कर दिया है, जो काफी अच्छा है, अभी इस update को करने के बाद अपना जो phone है, वो super fast बोल सकते है, super fast हो चुका है, और काफी अच्छी तरीके से work भी कर रहा है, मैं यूज़ कर रहा हूँ, Redmi Note 5 Pro, तो मेरा जो phone है काफी अच्छ तो इस यहाँ पर add हो रहा है, दिन बे दिन अपडेट करने के बाद, तो यहाँ पर में वीडियो पर आपको यहाँ पर celebrity और यहाँ पर fitness का zone मिल जाएगा, fitness का category इसे आप क्लिक करके, आप fitness category और celebrity को one click में access करके देख सकते हो, और अगर आप जाओगे simply themes पे, तो यहाँ पर अक्सेस कर सकते हो, one click में top wallpaper and other rain tone and fonts को भी access कर सकते हो, जो काफी अचा बात है, me music पे और एक नए चीज मिल जाता है, या और एक नए features मिल जाता है, जो playlist एट किया है, अगर आप इस्तेमाल करते थे, me music को online music stream करने के लिए, तो आपको यहाँ पर hangama music पे एक, यहाँ पर heart का symbol देखने को मिल जाएगा, जिसे आप one click करके, आप किसी भी वीडियो को play कर सकते हो, या romantic कुछ गाने को play कर सकते हो, आप यह चेक प्ले लिस्ट है, MIUI 10 का यह जो अपडेट है, 8.12.27, इस अपडेट में और कुछ ज्यादा changes या और कुछ ज्यादा fixes आपको नहें मिलता है, और अगर आपको जानना है इसके change lock, तो मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा change lock, आप मुआ से जाके पढ़के, कौन से कौन से ने fixes हुआ है, आप मुआ से चेक आउट कर सकते हूँ, MIUI 10 का यह जो लेटेस को लेविल BTR आउ में 8.12.27, इस अपडेट में और कुछ ज्यादा changes या और कुछ ज्यादा features आपको नहें मिलता है, तो कर आपको यह आपडेट के वीडियो पसंद आई है, तो प्लीज लाइक किये बिन मत जाना, शेयर गाना अपने MIUI वाले एंड शाओमी वाले फ्रेंड्स के साथ, तो इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धनिवाद, आपका दिन शूब हो,